नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूज 18 में हूँ आपके साथ में इनका चौत्री और सबसे पहले बात कर लेते हैं नेशन वन इलेक्शन की क्या ये संभव है भारत में या नहीं है इसी पर लेकर विवादों के बीच प्रस्ताव को मोधी क्याबिनेट ने मंजूरी दे दी है संसेत के शीत कालें सत्र में पेश किया जाएगा ये प्रस्ताव आपको बता दे पूरु राश्रपती रामनात को विंद के नेत्रितु में एक कमिटी का गठन किया गया था आठ सर्दस्यों की इस कमिटी ने वन नेशन वन इलेक्शन के संभावनाओ पर मार्च में अपनी रिपोर्ट राश्रपती द्रौपती मुर्मू को सौब दे थी इस रिपोर्ट में जो सुझाव दिये गए है उसके मुताबिक पहले कदम के रूप में लोकसभा और राजसभा विधान सभाओं के चुनाओ एक साथ करा जाने चाहिए और समिती ने आगे सिफारिश की है कि लोकसभा और राजज विधान सभा चुनाओं एक साथ संपन हो उने के 100 दिन के भीतर इस्थाने निकायों के चुनाव भी कराए जाने चाहिए और उसके बाद आने वाले चुनाव एक साथ कराए जाने चाहिए यानि कि One Nation, One Election कैसे पॉसिबल है इसकी एक रूप रेखा सिफारिश के साथ-साथ इस रिपोर्ट में है साथ अलग-अलग देशों की चुनाव प्रक्रियाओं पर रिसर्च करने के बाद इस टीम ने इस रिपोर्ट को तयार किया जो कि राश्रपती द्रौपदी मुर्मु को सौपा गया है और अब कैबिनेट ने इस प्रस्ताव को मन्सूरी दी है पूरे देश में एक निश्चित वक्त में सभी इस तरके चुनाव संपन कराई जा सकते हैं उसकी एक रूप रेखा इस रिपोर्ट में है में सब्स हैं एक दो सके बाद में 1992 में रिकमेंड किया था कि वन एलेक्शन तो लोकसभा एंड और लेजिसलिटिव एसंब्ली इन फाइव इस होना चाहिए जिसे की देश में डेवलोप्मेंट चलता रहे जो बहुत सारा कर्चा होता है लेक्शन के कारण वो न हो बहुत सारा लॉइन ओर और और कRIMINAL जश्टिशन सिस्ट्शल्ड जो बदित हो जैता है बिकास पुलिसमें अर टोतली दिश्टा इन इन धिन आउन अ वो सब जो बड़ा एक disruption रहता है वो न हो इस प्रस्ताव को मन्जूरी मिलने के बाद One Nation One Election का विरोध भी शुरू हो चुका है कॉंग्रेस अदेक्ष मलिकारजुन खड़के ने एक देश एक चुनाव का विरोध किया खड़के ने कहा One Nation One Election practical नहीं है ये चलने वाला नहीं है ध्यान भठकाने के लिए ये मुद्दा लाया गया है ये देखिए ये practical नहीं है और ये चलने वाला नहीं है ये सिर्फ चुनाव जब बात है कोई ना कोई कुछ मुद्दा नहीं मिल रा हुनको ऐसी चीजे बात करने के लिए इश्यू को डाइवर्ट करने के लिए वो बात करते हैं और इसी लिए और पूरे देश के लोग कोई मानने वाले भी नहीं है तो वान नेशन वान इलेक्शन बीजेपी की मैनेफेस्टों का हिस्सा है वान नेशन बाइवर्ट के लिए डिए सुवा तंतरता देवास के मौखे बार पियम मोधी ने लालकेले की प्राचीर से एक देश एक चुनाव को जरूरी बताया था उन्होंने कहा था कि बार बार चुनावों से देश की प्रकती बाधित होती है कि देश ने बार बार चुनाओ इस देश की प्रगेती में रुकावण बन रहे हैं गतिरोथ पदा कर रहे हैं आज कोई भी योजना को चुनाओ के साथ जोड़ देना आसान हो गया है क्योंकि हर तिन मेने चे मेने कहीं कहीं चुनाओ चल रहा है वन नेशन वन इलेक्षन के लिए देश को आगे आना होगा देश के राजनितिक दलों से आगर करता हूँ देश के समिधान को समझने वाले लोगों से आगर करता हूँ कि भारत की प्रगति के लिए भारत के संसाधनों का सर्वातिक उप्योग जन सामाने के लिए उसके लिए वन नेशन वन इलेक्षन के सपने को साकार करने के लिए हमें आगे आना चाहिए